Hello students, welcome to your own channel Knowerprince. Friend, जैसा कि आप लोग जान रहे हैं, कोविड नाइन्टीन कोरोना वायरस डिजीज़ के कारण बहुत सारे एग्ज़ाम जो कि होने वाले हैं, यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम, सारे एग्ज़ाम लगभग ही पोस्टपोन्ड हैं। फ्रेंड, स्कूल सारे बंद हैं, यूनिवर्सिटी सारे बंद हैं। उसी के दरमियान फ्रेंड, जो एंट्रेंस, इंजीनियरिंग एंट्रेंस एग्जामिनेशन और मेडिकल एंट्रेंस एग्जामिनेशन जो नेशनल लेवल पे होता है, जो एनटीए के द्वारा कंडक्ट कराया जा रहा है, उसको भी इसका एक्सपेक्टेड डेट अभी घोषित किया गया है कुछ दिन पहले, दो दिन पहले। उसमें बताया गया कि 18 से 23 जुलाई तक नीट सॉरी जेई मेंस की एग्ज़ाम कराया जाएगा और 26 जुलाई को नीट का एग्जामिनेशन कराया जाएगा फ्रेंड। लेकिन आपको याद रखें, ये भी टेंटेटिव डेट है, यानी एक्सपेक्टेड डेट है। अभी सिचुएशन अगर ज़्यादा ख़राब होगा तो ये डेट और भी बढ़ सकती है फ्रेंड। इसीलिए आप अपने डायरेक्ट उस पर निर्भर नहीं हो जाए कि हमको उसी दिन एग्ज़ाम देना है। आप अभी सिचुएशन कोई नहीं कुछ जान रहा है कि अभी क्या होने वाला है। उसी के दरमियान फ्रेंड, bcece बोर्ड जो कि बिहार में iti के थ्रू एडमिशन लेती है, DCECEL.E के थ्रू, लेटरल एंट्री के थ्रू और polytechnic जिसको DCECE भी बोला जाता है, उसका भी जो डेट था पिछले के डेट के मुकाबले उसको भी रजिस्ट्रेशन का डेट बढ़ा दिया गया। फ्रेंड, ऐसा क्यों किया जा रहा है? क्योंकि अभी सारा जो एग्जामिनेशन का जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म भराना था भरा भी रहा है, लेकिन अब बहुत सारे साइबर कैफ़े बंद होने के कारण बहुत सारे स्टूडेंट्स जो खास करके बिहार बोर्ड से बिलोंग करते हैं उनको काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। इसी कारण से जो सत्रह मई तक लॉकडाउन है उसके उसी को देखते हुए, क्योंकि इसका लेट डेट अट्ठारह तक ही शायद था, तो फिर उसको बढ़ा दिया गया है। उसके लिए उसी के दरमियान bcece ने आज ही एक नोटिस जारी किया है, तीनों एग्जामिनेशन को लेकर नोटिस जारी किया है, I T I, D C E C, L E और polytechnic जिसको DCEC करते हैं फ्रेंड, जिसके बारे में ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखा है, उसको कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे क्या करना है, सारी जानकारी इसमें बताई जाएगी। और लास्ट में मैं ये भी बताऊंगा कि इसका एक्सपेक्टेड डेट कब हो सकता है जेई जेई के अगर अगर वो डेट अगर हो जाता है तो आप बिल्कुल चिंता न करें, सारी एग्जामिनेशन कराई जाएंगी। ये साल ऐसे भी बहुत ही वर्स इवेंट माना जा रहा है, लेकिन एकेडमिक एकेडमिकली के अगर देखा जाए तो फिर एग्जामिनेशन होंगी। यही है कि सेशन थोड़ा लेट होगा, वो कि यूनिवर्सिटीज़ और जो मैंडेटरी बॉडीज़ है उसको आ, मतलब कि स्टेबल करा के एग्जामिनेशन आपके कराएंगे। आप चिंता ना करिए, आपका सारा एग्जाम होगा। आप बने रहिए इस चैनल के साथ और इसको लाइक करें और उस, इसको सब्सक्राइब करें। वीडियो को पूरा ख़त्म करने से पहले फ्रेंड आपको मैं वो नोटिस भी दिखाऊंगा, उसके पहले से आप एक से हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर नए हैं तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें, खास करके bcece updates के लिए बहुत ही प्रोग्रेसिव चैनल है अभी अभी के टाइम पे। सारी की सारी जानकारी आपको इंजीनियरिंग से अगर रिलेटेड अगर कोई भी queries है तो आप कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर करके पूछें, कहाँ एडमिशन लेना है, कहाँ क्या करना है, कितना रैंक पे मेरे को बिहार में एडमिशन चाहिए, जेई में एडमिशन चाहिए, सारी जानकारी आप इसको इस चैनल को से आप सब्सक्राइब करके रखें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर दबा के रखें ताकि सारी वीडियो लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे फ्रेंड। एक और बात है फ्रेंड, जो ए आई सी टी की तरफ से सारी जानकारी है उसका ऑलरेडी वीडियो बना हुआ है। फिर बहुत सारे सर्टिफिकेट्स अगर आपको डाउनलोड करने हैं जो कि फ्री कर दिए गए हैं बहुत सारे इस लॉकडाउन को देखते हुए बहुत सारे इंस्टीट्यूशन के द्वारा, तो उसकी भी जानकारी आप यहाँ से ले सकते हैं फ्रेंड। मेरे प्लेलिस्ट में जाइए, आपको सारे वीडियो knower prince सिंपली आपको टाइप कर देना है, उसमें आपको सारी जानकारी आपको मिल जाएगी फ्रेंड। चलिए फ्रेंड, ये वीडियो को आपको अब ज़्यादा लंबा नहीं करते, उसके बारे में उस नोटिस को आपको दिखाते हैं। जी हाँ फ्रेंड, जैसा कि आप अपने नोटिस में देख सकते हैं, डिप्लोमा प्रतियोगिता परीक्षा परिषद वर्ग प्रवेश यानी डीसीसी लेटरल एंट्री के द्वारा मतलब कि नोटिस दिया गया आवश्यक सूचना है जो आठ पाँच यानी आज ही को दिन निकाला गया है। उसमें बताया जा रहा है कि जो विस्तारित तिथि, जो ऑनलाइन क्लोजिंग डेट थी, जो उसको जो बढ़ा दिया गया है, जो कि दस पाँच दो हज़ार बीस थी, यानी दो दिन बाद जो दस तारीख आने वाला है उस दिन हो थी, उसको चौबीस पाँच दो हज़ार बीस तक बढ़ा दिया गया है। लास्ट डेट ऑफ पेमेंट, अगर अभी अभी तक भी अगर आप रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं, आपका कोई मित्र नहीं किया, आप उसको फ़ौरन बताएं, अगर कोई इसमें अगर आने का इच्छुक है तो ज़रूर बताएं। फिर लास्ट डेट है उसका, फिर चालान से पेमेंट करने का पच्चीस तारीख, और फिर एप्लीकेशन अगर ऑनलाइन नेट बैंकिंग और डेबिट से अगर क्रेडिट कार्ड से अगर पेमेंट करना है तो उसको छब्बीस तारीख। फ्रेंड एडिटिंग का एक दिन फिर से समय दिया गया है, सत्ताईस से लेकर तीस तक आप एडिट कर सकते हैं। और इसकी जो ऑनलाइन एडमिट कार्ड आने की तिथि है जो कि नोटिफाइड करी जाएगी बाद में, जो कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, आप इसी इसी साइट्स को भी घूरते रहिए, आप उसको विजिट करते रहिए, तो आपको उसमें मतलब कि भी बताया जाएगा। लेकिन उससे पहले आपको इसी में <laughs> मतलब कि अच्छे से एक्सप्लेन प्रॉपर वे में क्या कब क्या करना है वो सारी जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से आपको दी जाएगी friend. Propose date of examination भी वही, क्योंकि एडमिट कार्ड ही नहीं तो फिर अभी एग्जामिनेशन का कोई डेट ही नहीं होता है। तो ये हुई D C D E C E L E की फ्रेंड। इसके बाद आपको दूसरा नोटिस दिखा, दूसरा नोटिस जैसे कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, industrial training institute competitive admission test जो कि I T I cat 2020 के बारे में बताया जा रहा है। इसमें भी वही नोट, सेम नोटिस है, सेम डेट भी कर दिया गया है, जो कि क्लोजिंग डेट दस पाँच दो हज़ार बीस थी। कोविड नाइन्टीन के लॉकडाउन के कारण अब उसको चौबीस पाँच दो हज़ार बीस रजिस्ट्रेशन करने की तिथि लास्ट है। आप इसको ध्यान में रखिए, आप इसको अपने दोस्तों को ज़रूर बताएं फ्रेंड, क्योंकि एक मौका है जो भूल गए हैं, किसी कारणवश नहीं कर पाए हैं। फिर उसकी जैसे कि उसमें मैंने ऑलरेडी बता रखी है, फिर इसमें भी लास्ट पेमेंट डेट है पच्चीस है इसके से चालान करने से, और फिर छब्बीस है आपको ऑनलाइन पेमेंट करने का लास्ट डेट है, फिर ऑनलाइन एडिशन का फिर सत्ताईस से तीस हो गया, और फिर आपको उसी की तरह से एडमिट कार्ड एग्जामिनेशन की जो डेट है अभी आगे बताई जाएगी, क्योंकि अभी आगे कोई नहीं समझ रहा है कि क्या होने वाला है। इसके लिए आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप घर में रहिए, सुरक्षित रहिए फ्रेंड। अगला नोटिस के बाद आपको दिखाता हूँ।
और ये लास्ट नोटिस bcece ने जारी किया है, उसमें ये सिंपली polytechnic स्टूडेंट्स के लिए है, जिसको DCE 2020 के नाम से जाना जा रहा है फ्रेंड। इसमें आपको polytechnic अभियंत्रण पी पीपीई यानी पार्ट टाइम polytechnic अभियंत्रण, और फिर पैरामेडिकल जो कि डिप्लोमा ये जो मेडिकल के स्टूडेंट भी कर सकते हैं, फिर पैरामेडिकल डेंटल जो पीएमडी जिसको बोलते हैं, उसके दरमियान उसकी सारे वीडियो ऑलरेडी मैंने बता चुकी है कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे क्या करना है। आप उसको चैनल में जाके आप ज़रूर उसको विजिट करिए। और इसमें भी जैसे कि देख सकते हैं आप स्क्रीन पे, इसकी भी जो रजिस्ट्रेशन डेट थी चौबीस पाँच दो हज़ार बीस है, और इसकी जो पेमेंट डेट है पच्चीस पाँच दो हज़ार बीस है, मतलब कि चालान के थ्रू, और नेट बैंकिंग और ऑनलाइन अदर मोड से अगर करना है तो छब्बीस पाँच, और फिर एडिशन की एडिटिंग की जो डेट है आपको सत्ताईस से लेकर तीस तक है, आप इसको ध्यान में रखिए। और फिर issue of online admit card and propose date of examination सब की तरह इसमें भी अभी bcece भी जारी कर रही है बार बार ऐसे नोटिस देने का यही मतलब है कि आगे अभी एक्सपेक्टेड अभी जब से नहीं किया जाएगा गवर्नमेंट के थ्रू पूरा क्लियर, जब तक ले इसको अभी पोस्टपोन भी आगे भी किया जा सकता है फ्रेंड। रही बात एक्सपेक्टेड डेट की फ्रेंड, तो एक्सपेक्टेड डेट आपको सारी चीज़ें बताई जाएगी। जो अगर जेईई मेंस अगर अठारह से तेईस जुलाई के बीच कंडक्ट हो जाता है और जो जुलाई में उसी दो दिन बाद यानी छब्बीस जुलाई को अगर नीट की एग्जामिनेशन अगर करा दी जाती है तो फ्रेंड लगभग आपको यूनिवर्सिटीज़ की जैसे कि अभी अपडेट आया है यूजीसी की तरफ से और एआईसीटीई की तरफ से कि एक अगस्त से जो फर्स्ट बैच है, जो मतलब कि जो पुराने जो पढ़ाई कर रहे हैं सभी इंस्टीट्यूशन में, उनके जो डेट है एक जुलाई से उनकी जो क्लासेज हैं स्टार्ट कर दी जाएगी नेक्स्ट सेमेस्टर की, और जो न्यू एडमिशन है यानी एक सितंबर से उन लोगों की आ, मतलब कि करा देना है। यूजीसी की ये भी गाइडलाइन है और एआईसीटी की भी गाइडलाइन है कि एक अगस्त से लेकर तीस अगस्त तक सारे एडमिशन करा दिए जाए। अगर ये कामयाब हुआ तो आपका सेशन कोई लेट नहीं होने वाला है, क्योंकि पिछले साल भी जब मैंने 2020 2019 में एडमिशन लिया था तो मैंने भी सितंबर अगस्त में एडमिशन कराया था और सितंबर से हमारा क्लास स्टार्ट हो गया था फ्रेंड। तो आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप बस अपने प्रिपरेशन पे ध्यान दीजिए, घर में रहिए, सुरक्षित रहिए, लॉकडाउन का पालन करिए। और इस वीडियो को अगर अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, अपने सारे मित्रों में बताइए, क्योंकि तीन तीन नोटिस है, बहुत इंपॉर्टेंट नोटिस है, iti का, DCECE.Le का और polytechnic का फ्रेंड। तो इसको आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया है तो उसको जरूर लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए फ्रेंड। इसी की तमाम जानकारी को देने के लिए मैंने सोचा कि जल्दी से वीडियो बना दिया जाए, और फिर आप इसको ज़रूर शेयर करिए अपने सारे मित्रों में। और इसको अगर वीडियो में कोई भी दिक्कत हो, कोई भी career रिलेटेड इश्यूज हो, ना कि सिर्फ इंजीनियरिंग और polytechnic का, आपको कोई भी ऐसा, अगर आप, अगर आप आर्ट्स के स्टूडेंट हैं, कॉमर्स के स्टूडेंट हैं, तो आप इसमें सारी जानकारी आप इसको ले सकते हैं। तब तक के लिए फ्रेंड, अगले डेट तक आने के लिए, तब तक के लिए बाय फ्रेंड।